हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका upsc pcs with aimers में। हमने Ghatnachakra के सीरीज़ को स्टार्ट किया है कि Ghatnachakra में जो है उसके जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन दिए जाते हैं जिन बुक्स में, वो जो बेसिक जो बुक है, आपके जो कोर्स सब्जेक्ट्स के जो बुक है, उनको मैंने डिसाइड किया है कि सारे बुक्स के जो थ्योरी है उनके थोड़े बहुत थ्योरी के साथ साथ जो कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट एंड जो है उसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया जाए, तो उसके लिए ये सीरीज लाया गया है। तो सबसे पहला हम डिस्कस कर रहे हैं General Science. तो General Science में बेसिकली क्या पढ़ेंगे, General Science में हम पढ़ेंगे कि हम upsc के एस्पायरेंट हैं तो हमें क्या इतनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि General Science में होता क्या है एंड उस चीज़ के बारे में कि उसमें जो अगर हमें कुछ प्रैक्टिकलिटी वाला चीज़ें आ गई हमें तो उतनी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, तो उसलिए हमें General Science पढ़ाया जाता है। तो सबसे पहला ये क्या होगा, उसका जो अप्रोच होगा, उसके जो मतलब जो, जो हमारे जो एप्लीकेशंस है उन General Science का, साइंस के जो एप्लीकेशंस है उन चीज़ों को पढ़ना होता है हमें General Science में। तो इस सीरीज़ में हमने दो चैप्टर को पढ़ लिया है कि मेजरमेंट एंड यूनिट से रिलेटेड, अब सेकेंड है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट पढ़ चुके हैं एंड मैकेनिक्स ख़त्म हो चुका है। एंड जो है आज हमारा फोर्थ टॉपिक होगा Motion under Gravity की, मतलब ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में जो मोशन होता है, बाकी जो डिफरेंट बॉडीज़ है सोलर सिस्टम में जो बॉडीज़ है, या फिर जो हमारा अर्थ कैसे इम्पेक्ट करता है, मून में क्या कैसे इम्पेक्ट होता है, then in सारी चीज़ों को देखेंगे। तो इस सीरीज़ का ये चौथा लेक्चर है। आप ये देख पा रहे होंगे कि ये जो डिफरेंट जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम्स है, सबसे पहला I S pre का जो एग्जाम्स के पूछे गए देख, देख रहा होगा आपके ये क्वेश्चंस है। एंड then जो डिफरेंट जो स्टेट के सिविल सर्विसेज एग्जाम है, यूपी, उत्तराखंड, एम, एमपी, छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार, झारखंड, तो ये जो डिफरेंट जो पब्लिक सर्विसेज एग्जामिनेशन जो है या सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन है जो है स्टेट कंडक्ट कराती है, उन सारे में क्या है कि ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक इस बुक्स, बुक्स में उनका क्या है सबको संकलन मिलेगा। तो आपको एक आउटलाइन क्रिएट होगा कि इस बुक में जो है आपको क्या चीज़ें पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए, एंड, uh, बहुत ज़्यादा ये क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये क्या है प्रीवियस ईयर में कुछ पीछे गए क्वेश्चन हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और आपको जो डिस्कस करते टाइम पे आप देखेंगे कि जो जो पॉइंट्स आपको नहीं आते या फिर जहाँ पे आपको कन्फ्यूजन होता है तो उन चीज़ों को आप नोट डाउन कर लेंगे तो आपको, ताकि जो है आप एग्जाम से पहले उन चीज़ों को रिकॉल करके आप अपने एग्जाम देंगे और आप सफल हो पाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो को पूरा देखेंगे एंड, एंड जो है नोट्स ज़रूर बनाएंगे, शॉर्ट नोट्स, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो बढ़-, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक क्या था, क्या है कि Motion under Gravity, मतलब ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में क्या है कि बॉडी का मोशन कैसे हो पा रहा है। तो इससे, इसको समझने से पहले हम क्या देखेंगे कि जो हमारा जो सोलर, सोलर सिस्टम है उनके बारे में थोड़ा देख लेंगे। जो सोलर सिस्टम में है ये क्या है, डिफरेंट प्लैनेट्स हैं और डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं। तो उन चीज़ों को एक बार देख लेंगे कि हमारे सोलर सिस्टम में क्या है, ये प्लैनेट्स आप देख पा रहे होंगे, Mercury, Venus, Earth, Earth, Mars, Jupiter and Saturn and जो यूरेनस है एंड नेपच्यून है। तो ये सारे क्या है हमारे, क्या है प्लैनेट्स है। और ये क्या है करती है सारी जो है प्लैनेट्स है सन के अराउंड क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, और सन के अराउंड रिवॉल्व करती है। तो इनसे इन जो प्लेनेट है थोड़ा थोड़ा बहुत इनके बारे में आपको थोड़ा क्या एक अवेयरनेस वाली चीज़ें होनी चाहिए। एक है क्या है सोलर सिस्टम वाला एक अलग ही चैप्टर हो जाता है, तो उसको कभी और देखेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या छोटी जो है आपको जो बहुत ही माइनर चीज़ें याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए, तो वो ये है कि सबसे पहला कि जो है सन के बारे में, सन जो है, sun is the heart of the solar system. मतलब क्या है कि heart solar system, heart of solar system क्या हो गया कि एवरीथिंग is, uh, revolve around क्या सन के, सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, तो मतलब क्या हो गया वो हार्ट ऑन हार्ट ऑफ the क्या हो गया सोलर सिस्टम हो गया। एंड जो मरकरी है फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट हो गया, जो फर्स्ट जो है जो सन, सन के सबसे नज़दीक है, एंड जो है स्मॉलेस्ट प्लेनेट है मरकरी। मरकरी क्या है स्मॉलेस्ट प्लेनेट एंड नियरेस्ट, इन दो चीज़ों को याद रखेंगे। And closest to the sun. Venus के बारे में रखेंगे, सेकेंड क्लोजेस्ट है, एंड इसके बारे में याद रखेंगे कि वीनस जो है रोटेट करता है कैसे, क्लॉकवाइजली रोटेट करता है, ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट, रोटेट करता है वीनस। ये रहा वीनस, वही क्लॉकवाइज रोटेट करता है। जबकि क्या है अर्थ और अर्थ जो है और बाकी जो प्लेनेट है कैसे करता है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है, मतलब, आ, वेस्ट टू ईस्ट करता है रोटेशन, जबकि वीनस क्या कर रहा है ईस्ट टू वेस्ट, वेस्ट का रोटेशन हो रहा है। तो इन चीज़ों को याद रखेंगे, मतलब वीनस थोड़ा डिफरेंट हो गया। एंड जो अपना जो अर्थ है, अर्थ के बारे में कुछ ये याद रखेंगे कि जो है थर्ड प्लेनेट है ये, आप अगर क्रम से देखिए मरकरी हो गया वीनस एंड ये अर्थ हो गया थर्ड प्लेनेट। एंड जो है यहाँ पे क्या लाइफ एग्जिस्ट करती है अर्थ में। एंड मार्स को कहेंगे, मार्स जो है सेकेंड स्मॉलेस्ट, अ, जो है प्लेनेट है, और इसमें जो है मार्स गैस पाया जाता है जिसको आप मीथेन कहते हो, सी एच फोर। तो इन चीज़ों को याद रखेंगे। एंड जो है इसको रेड प्लेनेट भी कहते हैं, किसको, मार्स को कहते हैं, मार्स को रेड प्लेनेट भी कहते हैं। Then Jupiter आता है, जुपिटर क्या है आपका, ये बहुत बड़ा प्लेनेट है और ये क्या सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लेनेट है जुपिटर। एंड सैटर्न के बारे में याद रखेंगे कि सेकंड लार्जेस्ट प्लेनेट कौन है, सैटर्न है। एंड, uh, यूरेनस जो है फोर्थ लार्जेस्ट प्लेनेट है ये, और ये नेपच्यून रह गया। तो ये रहे हमारे प्ल-, थोड़े बहुत डिटेल सोलर सिस्टम के बारे में। सोलर सिस्टम को समझ में आता है कि ये जो जितने भी जो प्लेनेट है तो वो क्या करता है, रिवॉल्व कर रहा है किसके अराउंड, सन के अराउंड।
सोलर सिस्टम में जो डिफरेंट जो प्लैनेट्स है उसके क्या होते हैं कि वो सोलर सिस्टम में जो क्या है प्लैनेट है, प्लैनेट के अराउंड भी क्या करता है कि कोई नेचुरल या फिर जो हम आर्टिफिशियल भेजते हैं तो वो क्या होता है, ये प्लैनेट है, प्लैनेट के अराउंड भी कोई चक्कर लगाने के लिए एक नेचुरल सैटेलाइट होता है, उसको क्या बोलते हैं, सैटेलाइट बोलते हैं। जो उसके प्लैनेट के अराउंड क्या लगाता है, चक्कर लगाता है, तो सैटेलाइट बोलते हैं। तो सैटेलाइट क्या हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है और बाकी जो हम भेजते हैं तो वो आर्टिफिशियल भी होता है। तो जो हमारे जो अर्थ है, अर्थ के पास हमारा क्या है, एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसको मून बोलते हैं। बाकी जो है मरकरी, मरकरी और वीनस के पास कोई भी सैटेलाइट नहीं है, मरकरी और वीनस के पास कोई भी सैटेलाइट नहीं है। एंड ये सारे क्या नेचुरल सैटेलाइट, सैटेलाइट की बात हो रही है। एंड जो है मार्स के पास दो सैटेलाइट है एंड जुपिटर के पास मैक्सिमम सैटेलाइट है। इन पॉइंट्स को आपको याद होना चाहिए। 79 जो है, हाँ, सबसे ज़्यादा किसके पास, मार्स के पास है, मार्स के पास 79 है। एंड जो है मार्स से भी ज़्यादा किसके पास है, सैटर्न के पास। सैटर्न के पास सब मैक्सिमम है, मैक्सिमम कितना 82 सैटर्न के पास है, क्योंकि ये हाल ही में भी 2019 में पता चला तो ये उसको ओवर, ओवरटेक कर गया कि है अभी जो सबसे ज़्यादा किसके पास है, सैटर्न के पास सैटेलाइट है कितना 82 एंड जुपिटर के पास है 79। तो आगे बढ़ने से पहले देखेंगे कि जो प्लेनेटरी मोशन है सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था, केपलर्स ने दिया था। और केपलर्स ने ये बहुत तीन, तीन लॉ दिए, फर्स्ट लॉ दिए जो है and second law and third law दिया उन्होंने। तो फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि सन जो है, इसको डायग्राम से देखेंगे, इसमें मैंने डायग्राम भी लेके आया तो केपलर्स के लॉ को, हाँ केपलर्स ने फर्स्ट लॉ में कहा कि all planets moves around the sun in an elliptical path, मतलब जो है जितने भी प्लेनेट होंगे सन के क्या इलिप्टिकल पाथ में मूव करेगा। इलिप्टिक ये क्या हो गया आपको, ये जो दिख रहा है आपको, जो पाथ दिख रहा है ये क्या है, ये इलिप्टिकल पाथ है। तो क्या जितने भी प्लेनेट है वो सन के अराउंड कैसे मूव करेगा, इलिप्टिकल पाथ में। और जो है sun at one of the foci, मतलब तो क्या है कि उसका किसी भी एक फोकस में होगा। मान लीजिए कि ये प्लेनेट है मूव कर रहा है, मूव कर रहा है ऐसे, तो ये क्या है, एक ये मूव कर रहा है, एक इलिप्टिकल पाथ में मूव कर रहा है, ठीक। तो जिस ऑर्बिट में ये मूव कर रहा है वो इलिप्टिकल पाथ है, पाथ है। लेकिन क्या है कि सन जो है इसके मूव जो करेगा, जब भी, जब इलिप्स पढ़ते हो आप तो उसमें क्या होता है, उसके दो फोकस होता है, एक फोकस वन एंड एक फोकस टू, जिसको एफ वन एफ टू कह रहे हो आप। तो किसी भी एक क्या होगा, फोकस में क्या होगा, सन होगा और बाकी जो है प्लेनेट उसको मूव कर रहा है। तो और एलिप्स में क्या होता है कि एक मेजर एक्सिस होता है, जो बड़ी वाली जो ये जो दिख रहा है लाइन, ये क्या है मेजर एक्सिस, उसको ऐसे कहते हैं। और बाकी ये क्या है, ये भी मेजर एक्सिस है। और ये जो छोटी वाली है मैं इसको माइनर एक्सिस कहते हैं, तो उसको माइनर एक्सिस कहते हैं, ठीक। तो फर्स्ट लॉ समझ में आ गया कि जो है एवरी प्लेनेट किस किस का इलिप्टिकल पाथ में मूव करेगा, लेकिन सन किसमें हो जाएगा, फोकस किसी भी एक फोकस में होगा।
Now second law कहता है कि जो प्लेनेट जो मूव कर रहा है, जैसे मूव ही मूव करेगा, ठीक, a planet sweeps out equal area in equal interval, मतलब जितना भी टाइम ये इतना कवर करने में लिया तो ये जितना ये एरिया कवर कर रहा है उसी तरीके से क्या कह रहा है, इक्वल एरिया कवर करेगा इक्वल टाइम में। तो इधर भी जो मान लो कि इतना टाइम लग-, लगा तो उतना ही क्या एरिया दोनों का बराबर हो जाएगा। तो मतलब वही चीज़ कह रहा है कि इक्वल टाइम में इक्वल एरिया कवर करेगा कौन, एक प्लेनेट कवर करेगा। तो इस चीज़ को याद रखेंगे। सेकेंड लॉ हो गया, एरिया इक्वल हो गया, मतलब इक्वल टाइम में इक्वल एरिया कवर कर रहा है। एंड थर्ड लॉ को याद रखेंगे कि जो थर्ड लॉ है, थर्ड लॉ जो है, जो टाइम पीरियड जो है, मतलब इसका जो ट्रेवलिंग करने का जो टाइम पीरियड है उसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, इसका जो मेजर एक्सिस है, मेजर एक्सिस ये वाला जो, जो दूरी होता है यहाँ से, उसको मेजर एक्सिस बोलते हैं ए। तो जो टाइम पीरियड का स्क्वायर जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका होता है, मेजर एक्सिस के क्यूब का। तो ये तीन रिलेशन है। पहला जो प्लेनेट जो होगा वो क्या एलिप्टिकल पाथ में मूव करेगा, एंड दूसरा इक्वल इंटरवल में इक्वल एरिया कवर करेगा, एंड थर्ड एंड जो थर्ड लॉ जो है केपलर्स के थर्ड लॉ, तो जो प्लेनेट, प्लेनेट जो है का जो टाइम पीरियड है वो किस, उसका स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, major axis semi major axis के क्यूब का। तो ये तीन हो गए केपलर्स के लॉ। तो वहाँ डायग्राम से समझ गए इजीली, और आप इसको देख लेंगे अगर equal area in equal time second law and first क्या है, किसी भी एक फोकस में होगा एंड एलिप्टिकल पाथ में मूव करेगा। एंड थर्ड लॉ की ऑर्बिटल टाइम पीरियड किस चीज़ का, ऑर्बिटल टाइम पीरियड का स्क्वायर किस किस, अ, जो है इसको, अ, सम-, समानुपाती हो जाएगा, यानी प्रोपोर्शनल हो जाएगा सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब का। तो ये चीज़ जो है केपलर्स के थर्ड लॉ ये पूछे जाते हैं, तो आप आपको ध्यान होना चाहिए। एंड जो है न्यूटन्स की जो लॉ है ग्रेविटेशन, तो उसने न्यूटन्स ने ये लॉ दिया कि जो भी दो, दो बॉडी होंगे, ठीक है, तो ये क्या करेगा, ग्रेविटी के कारण एक दूसरे को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो इसका जो है मान लेते हैं कि इसका मास एम है एंड इसका कैपिटल एम है, तो इनको जो अट्रैक्ट करने का जो फोर्स होगा वो कितना होगा, एफ बराबर जी एम एम बाई जो अगर इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितना है आर है, तो आर स्क्वायर. तो ये फॉर्मूला होता है न्यूटन्स ने दिया, तो ये है न्यूटन्स के ग्रेविटेशन के लॉ।
Then जो है ये न्यूटन्स का जो है, न्यूटन्स ने बोला कि दोनों जो है बॉडी है एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है एंड ये फॉर्मूला उन्होंने ड्राइव किया। तो यहाँ पे जो जी है उसको बोलते हैं gravitational constant, universal gravitational constant. इसका जो वैल्यू सब फर्स्ट टाइम जो जिसने कैलकुलेट किया उसका नाम था हेनरी कैवेंडिश। हेनरी कैवेंडिश ने जी की वैल्यू को कैलकुलेट किया और जी इसका जो वैल्यू याद रखेंगे six point six seven into दस का पावर माइनस ग्यारह, six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। तो ये चीज़ भी इसका ऐसा यूनिट भी याद रखेंगे क्योंकि वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ग्रेविटी एंड ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन देखेंगे। ये जो है जी, इसको बोलते हैं ग्रेविटी या फिर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोलते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट जो है आप भेजते, जो फेंकते हो ऊपर, तो एक सर्टन हाइट में पहुंचने के बाद क्या होता है, वो नी-, नीचे आ जाता है। नीचे आ रहा मतलब कुछ बल लग रहा है उसको सेंटर की तरफ, तो वो जो, जो खींचने वाला जो है तो वो ये जी खींचता है उसको। आप बस ये याद रखना कि relation between G and small G and capital G के बीच में जो स्मॉल जी होता है, G mass of earth by mass radius of earth का स्क्वायर, जो ये जी हो जाएगा। इसको कैलकुलेट करने पे कितना था, 9.8, और जी की वैल्यू पे रख देना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको क्या होना चाहिए, मास ऑफ अर्थ पता होना चाहिए। मास ऑफ अर्थ कितना है, six into ten to power twenty four K G and radius of earth हो जाता है sixty three hundred seventy one kilometre. तो ये डाटा भी आप याद रखेंगे और जी की वैल्यू भी याद रखेंगे। हेनरी कैवेंडिश ने सब फर्स्ट टाइम दिया था उसको। एंड जो है ग्रेविटी का सीन वही है कि ये हमारा क्या है, अर्थ है, अर्थ है एंड ये मून है, एक दूसरे को क्या कर रहा है, ग्रेविटी से अट्रैक्ट कर रहा है। लेकिन क्या होता है कि ये ऑब्जेक्ट जो है ये क्या रिवो-, क्या कर रहा है, मूव भी कर रहा है, रिवॉल्व भी कर रहा है। तो किस स्पीड से M V square by R से रिवॉल्व करेगा, जिसको बोलते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स उसमें इतना है कि वो अट्रैक्शन को बैलेंस करने के साथ साथ वो रिवॉल्व भी कर रहा है एक सर्कुलर पाथ में, और अर्थ भी करता है हमारे सन के अराउंड। तो इन चीज़ों को थोड़ा समझना ईजी हो जाएगा ये डायग्राम से। Then small G gravity, acceleration due to gravity किस पे डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करेगा जो है ये आप एक्सप्रेशन देख पा रहे हो, mass of earth and radius of earth, तो इन दोनों पे डिपेंड करेगा। मतलब मास ऑफ अर्थ कितना वेरी करेगा या फिर रेडियस ऑफ अर्थ वेरी करेगा। आप अगर दो ऑब्जेक्ट के बीच का अगर डिस्टेंस क्या कर दोगे, आधा कर दोगे या ज़्यादा कर दोगे, तो ये वेरी करने लगेगा। तो इन चीज़ों को देखेंगे नेक्स्ट आगे के पॉइंट में कि, कि value of G does not depend on mass of object. कोई भी ऑब्जेक्ट होगा उस पर, उसके मास पे क्या है, वैल्यू ऑफ जी डिपेंड नहीं करेगा।
अगर दो ऑब्जेक्ट है डिफरेंट मास के, मतलब अगर दो ऑब्जेक्ट है डिफरेंट मास के, उसको ड्रॉप किया गया, ठीक है, अगर उसको जब तक मेंशन नहीं करेगा कि एयर, तो आप उसको आइडियल कंडीशन ही मानेंगे कि तो हमेशा वो एब्सेंट ही है एयर का। नहीं लिखा होगा तो आप ये समझेंगे कि एयर को एब्सेंस ही माना है, उसने आइडियल कंडीशन दिया है, ठीक है। तो जब भी दो ऑब्जेक्ट को अगर आपने किसी जगह से फेंक रहे हैं, ठीक है, इस कंडीशन में, तो क्या होगा, दोनों साथ में गिरेगा, किस ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब उसमें मास में कोई भेदभाव, मास के अकॉर्डिंग भेदभाव नहीं होगा। सिर्फ वो तब होता है जब एयर रख देते हैं, तो एयर क्या करता है, ये एक रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, जो, जो ऑब्जेक्ट नीचे आता है तो उसके को रेजिस्ट करता है कि है एयर। Then तो क्या है, कोई भी ऑब्जेक्ट आप फ्री फॉल फेंकोगे तो वो सीधा ज़मीन में एक ही टाइम पे आएगा, एक ही टाइम पे। एंड जो है, जो उसको रेजिस्ट करने वाला क्या, प्रेजेंस ऑफ एयर क्या करेगा, their acceleration will be vary, मतलब वो वेरी करेगा किससे, अपथ्रस्ट जो लग रहा है नीचे से फोर्स या फिर विस्कोसिटी, ये दोनों कारक होता है, एयर का विस्कोसिटी या फिर अपथ्रस्ट लगने वाला, तो वो उसके जो है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है उसके जो है इफेक्ट को कम करेगा। जो है जी के बारे में याद रखेंगे, जो मिनिमम जो होता है, ये अर्थ है, अर्थ की ये जो है लाइन, इसको बोलते हैं इक्वेटर, इक्वेटर बोलते हो आप। तो इसके, इसमें क्या होगा, इक्वेटर में मिनिमम होगा जी की वैल्यू, एंड जो मैक्सिमम जो होगा पोल में होगा, पोल में जी, जी की वैल्यू मैक्सिमम होगा, G max at pole and G minimum at equator. तो ये पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। The value of G also varies going to upward, और ये याद रखेंगे जो अगर हम <coughs> अर्थ सरफेस से ऊपर जा रहे हैं तो जी की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी, एंड जो अर्थ सरफेस से नीचे अगर जाएँगे और भी डाउन गहराई में तो जी की वैल्यू बढ़ेगी। तो ये बात पता होना चाहिए कि जी की, जी की वैल्यू कैसे बढ़ रही है। आप ऊपर जाएँगे तो अर्थ की रेडियस घटेगी तो इसलिए जी की वैल्यू घटेगी, नीचे जाएँगे तो अर्थ की रेडियस क्या होगी, बढ़ेगी, तो डेप्थ बढ़ेगा तो जी की वैल्यू बढ़ेगी। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। अब है सर्कुलर मोशन ऑफ सैटेलाइट। जो सैटेलाइट के बारे में, सैटेलाइट क्या, जो किसी भी प्लेनेट के अराउंड क्या मूव कर रहा है, नेचुरल भी हो सकता है, आर्टिफिशियल भी हो सकता है। आप नेचुरल जो है हमारा जो अर्थ है उसका मून है, एंड जो है सैटेलाइट जो हम भेजते हैं चंद्रयान, चंद्रयान एंड, uh, मार्स मिशन, ये इस टाइप के जो मिशन है उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोलते हैं। तो सैटेलाइट जो भी है तो उसको एक स्पीड दिया जाता है ताकि वो सर्कुलर पाथ गेन कर ले और वो उस चीज़ में ट्रेवल करते रहे। तो उसमें जो है M V naught square by R velocity, ये क्या होता है, सेंट्रीपिटल है, जो उसको क्या रखता है, एक सर्कुलर पाथ में मेंटेन रखता है। और ये वेलोसिटी पे डिपेंड करता है कि वो उसका पाथ क्या हो जाएगा, कब इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल होगा एंड कब डिफरेंट पाथ होगा। तो इससे रिलेटेड आप एक डायग्राम से इजीली समझ पाएँगे। ये तो ये सारे हैं कि अगर वेलोसिटी अगर वी के वी सी के बराबर दे दिया जाएगा तो सर्कुलर पाथ होगा, कब इलिप्स होगा, एंड ये इलिप्स का और एक फॉर्म है, यानी ये हाइपरबोला एंड ये पैराबोला। तो ये इतने सारे ज़रूरत नहीं है हमारे लिए। तो आप याद रखेंगे यहाँ पे एक चीज़ कि जो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है यहाँ पे ये G M G under root G mass of earth by R, तो ये याद होना चाहिए आपको। एंड जो है इस फार्मूला को ड्राइव करेंगे ऐसे, ऐसा आ गया। एंड जो है यहाँ से एक चीज़ आप याद रखेंगे, escape velocity, escape velocity, escape velocity, escape velocity वो है कि जिस स्पीड से जो है अर्थ के सरफेस में हम लोग रहते हैं, ठीक है, यहाँ से ऑब्जेक्ट को फेंका जाए we note speed से और वो क्या वो दोबारा लौट के ना आए, उससे ज़्यादा स्पीड अगर हो मतलब हो गई तो, तो ये 11.2 किलोमीटर से पर सेकेंड स्पीड होती है किस चीज़ की, एस्केप वेलोसिटी से। इससे ज़्यादा अगर आपने थोड़ी सी भी अगर दे दी स्पीड ज़्यादा तो क्या होगा, वो वापस लौट के नहीं आएगा। इतने में क्या होगा, सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व करेगा। तो we note की जो वेलोसिटी है वो याद रखेंगे 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। एंड जो है इसके वेलोसिटी का formula V escape two G mass of earth by R. ये, ये इजीली जब फिजिक्स का फॉर्मूला लगाते हो आप, ये जी ये फार्मूला आता है काइनेटिक एनर्जी और जो पोटेंशियल एनर्जी को जो कंजर्व करते हैं तो उस फॉर्म से आता है ये फार्मूला। ये वाले से होता है G M M by R equal to half M V square. इस फार्मूला से आता है आपका भी, ये वाले फार्मूला आता है। Then इस चीज़ को याद रखेंगे कि जो है ओवरऑल कैलकुलेट करके आता है ये रूट जी आर, ये होता है इसके वेलोसिटी, और लास्ट में कैलकुलेट करके ये eleven to two kilometre per second आता है। इतने वेलोसिटी से ज़्यादा आप अगर किसी चीज़ को अगर थ्रो करोगे तो वो दोबारा लौट के अर्थ में नहीं आएगा। और जो है हम जो किसी सर्कुल जो सर्कुलर मोशन प्रोवाइड कराने के लिए जो किसी प्लेनेट या है किसी में जो स्पीड दिया जाता है तो क्या होता है, जो सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी क्या है we note, तो उसको अगर इसके वेलोसिटी के टर्म में अगर लिखेंगे तो रूट टू we note हो जाएगा। एंड जो है नेक्स्ट है हमारा कि जो है पीरियोडिक मोशन। तो पीरियोडिक मोशन में बेसिकली क्या होता है कि कोई चीज़ है, किस चीज़ को पीरियोडिक मोशन आप कहेंगे, तो कोई, अ, मान लेते कि ऑब्जेक्ट है, ये लीनियरली ऐसे जा रहा है और ऐसे ही आ, है, आ रहा है, मतलब हॉरिजॉन्टल में ही ये क्या कर रहा है, टू एंड फ्रो मोशन में ऑसिलेट कर रहा है, तो इसको बोलेंगे सिंपल पेंडुलम। क्या बोलेंगे इसको, सिंपल पीरियोडिक मोशन बोलेंगे। इसका एक डायग्राम से आप अच्छे से समझ पाएंगे।
के नेक्स्ट डायग्राम, ये ये डायग्राम देख पा रहे होंगे आप कि ये क्या है कि एक सीधा रड को लटका दिया गया है जिसका लेंथ एल या कुछ भी फिक्स कर दिया, ठीक, हिंज के थ्रू। तो इसमें क्या कर दिया, आप अगर थोड़ा सा भी ऐसे अगर यहाँ पे एक फोर्स दोगे एफ, तो ये क्या होगा, ऐसे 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 डोलने लगेगा। तो जो है जहाँ तक ये जाएगा उसको एक्सट्रीम पोजीशन बोलेंगे दोनों एंड में, और जहाँ पे इसका जो मेन पोजीशन होगा उसको मीन पोजीशन बोलेंगे। तो मीन पोजीशन बोल दिया। और जो सॉलिड जो मास है उसको बॉब बोलते हैं। तो ये दोनों क्या है, एक्सट्रीम पोजीशन है। ये क्या है, हमने सिंपल पेंडुलम माना है। तो इसके बारे में, इन दोनों कंडीशंस के बारे में देखना है हमें कि एक्सट्रीम पोजीशन में क्या-क्या कंडीशन होता है और जो है हमारा मीन पोजीशन में क्या कंडीशन होते हैं। Then उन चीज़ों को देखना है। Then उसके बाद क्वेश्चन में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्या है हमारा कि जो है पीरियोडिक मोशन में वहाँ पे थ्योरी में इसको अच्छे से नहीं दिया हुआ था, यहाँ पे एक क्वेश्चन में पूछ दिया है कि a simple pendulum is set of in set into oscillation में है। तो इसके बारे में डिफरेंट चीज़ पूछ दिया गया है कि इसके जो है एक्सेलरेशन जीरो कहाँ होगा एंड जो है दोनों एक्सट्रीम्स के बारे में पूछ दिया गया है। तो उन एक्सट्रीम्स को डिस्कस कर लेंगे। इस एक्सट्रीम्स को क्या बोलते हैं, इसको मीन पोजीशन बोलते हैं। तो मीन पोजीशन में क्या है कि आपका जो वेलोसिटी है वो मैक्सिमम होता है वेलोसिटी, एंड जो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होता है, अपन पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होता है। एंड जो फोर्स क्या होगा मीन पोजीशन में जीरो होगा, ठीक, एंड एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। तो याद रखेंगे क्या क्या जीरो हो रहा है, फोर्स जीरो होगा एंड एक्सेलरेशन जीरो होगा, एंड जो वेलोसिटी है जो मैक्सिमम होगा कहाँ पे, मीन पोजीशन में, एंड काइनेटिक वेलोसिटी मैक्सिमम होगा तो काइनेटिक एनर्जी भी मैक्सिमम होगा, और काइनेटिक एनर्जी अगर मैक्सिमम हो गया तो पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगा। तो उसी तरीके से जो है एक्सट्रीम पोजीशन में क्या क्या चीज़ें होगा कि एक्सट्रीम पोजीशन में हो जाएगा एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा, एक्सेलरेशन अगर मैक्सिमम हो गया तो फोर्स मैक्सिमम होगा, ठीक है, तो फोर्स अगर मैक्सिमम हो गया तो काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगा, then kinetic energy zero हो गया तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, किससे, पेंडुलम से रिलेटेड चीज़ें क्वेश्चन में पूछ लिया जाएगा। जो पेंडुलम का जो टाइम पीरियड होता है जनरली क्या होता है time period, two pi under root L by G. तो ये एल इफेक्टिव होता है, एल की अगर लेंथ आपको अगर घटाएंगे या बढ़ाएंगे तो इफेक्ट होगा। आप अगर आ, किसी घड़ी में जो है पेंडुलम है, है ना, आप अगर पहाड़ों में चले गए काफ़ी ऊंचाई में तो जी की वैल्यू वहाँ पे घटती है, तो जी आपका क्या घड़ी हो जाएगा स्लो, क्योंकि टाइम पीरियड उसका हो गया बढ़ गया। तो उसी तरीके की चीज़ें होता है।
Then अब क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following anticipated Newton's by declaring that all things gravitate to the earth. मतलब ये एंटिसिपेटेड का मतलब है कि प्रकाशित किया, मतलब जो है न्यूटन ने इस चीज़ को प्रकाशित किया, इससे पहले जो है किसने इस चीज़ को पहले प्रोपाउंड किया था। तो सबसे पहले क्या था कि, कि इंडियन एक हिस्ट-, क्या थे, एक स्कॉलर थे जिनको आप ब्रह्मदत्त कहते हैं। ये I S P में पूछ-, पूछा गया क्वेश्चन है। तो ब्रह्मदत्त के बारे में कि ब्रह्मदत्त ने क्या एक मैथमेटिशियन थे और जो है इस सिद्धांत को बोलते हैं ब्रह्मस, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र सिद्धांत बोलते हैं इन चीज़ों, इस ची-, इस सिद्धांत को। तो ये है ब्रह्मदत्त ने दिया था और यूपीएससी में ये क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है बाकी पीसीएस एग्जाम्स के लिए। तो who gave the theory of gravity, तो अपन को पता है कि सर आइजैक न्यूटन ने क्या दिया, थ्योरी ऑफ ग्रेविटी, जिसका फॉर्मूला वो वाला याद रखेंगे, F equal to G M one M two by R square. R square क्या है, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस है, और एम वन एम टू क्या है, डिफरेंट दो ऑब्जेक्ट का क्या है, मास है। एंड जो है थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, who propounded universal law of gravitation. Universal law of gravitation किसने दिया था, न्यूटन ने दिया था। अब यहाँ पे कोपरनिकस मत लगा के आना, वो लॉ दिया था और कोपरनिकस ने जी की कल्पना की थी, स्मॉल जी को निकाला था। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, <coughs> astronaut in space can not stand erect. Erect mean सीधा, मतलब सीधा खड़ा नहीं हो सकते। सीधा खड़ा होने के लिए क्या होता है, क्या है, हम क्यों सीधा खड़ा हो पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी एग्जिस्ट करता है। वहाँ पे क्या है, ग्रेविटी नहीं है या फिर बहुत ही रे-, मतलब कम ग्रेविटी है। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, there is no gravity. Then fifth number question कि an apple is release from an orbiting spaceship, मतलब जो स्पेसशिप है उससे एक एप्पल को छोड़ा गया, मतलब छोड़ा गया, ठीक है। तो it will, मतलब तो उसके बाद क्या हो जाएगा, तो क्या हो गया कि दोस्तों कि जब एप्पल एक शिप जो मूव कर रहा है ना, वो क्या है, मोशन में है, एंड जो है एप्पल को क्या कर दिया, रिलीज किया। तो एप्पल को रिलीज किया तो सेम वेलोसिटी से वो भी क्या मूव करने लग जाएगा स्पेसशिप, स्पेसशिप के। Move along with, move along with the spaceship at the same speed. तो C answer, C number answer हो जाएगा इसका। तो वहाँ से क्या कह रहा है, A number fall towards earth, तो फॉल तो नहीं होगा। एंड बी कह रहा है कि move at the lower speed, ये भी नहीं होगा, एंड मूव हायर स्पीड भी नहीं होगा। तो वो C option is the best option. And six number question कह रहा है कि the leaning tower of Pisa does not fall because. Leaning tower क्या है, ये एक टावर का नाम है। जब मैंने पहली बार देखा तो ये पता नहीं लगा कि ये ऐसा क्या है, तो मैंने फिर गूगल किया तो ये लीनिंग टावर क्या है, ये, आ, इटली में एक बहुत खूबसूरत टावर है, इसके बारे में पूछ दिया है। तो ये जो है क्या कह रहा है कि ये फॉल नहीं हो रहा है, तो इसका रीज़न क्या है, जो चीज़ अगर फॉ-, कोई, कोई भी चीज़ अगर बनी होती है तो वो मान लेते हैं कि ऐसा भी कोई ऑब्जेक्ट बना हुआ है, ठीक है, अगर ये बिल्डिंग है इस टाइप का, अगर फॉल नहीं हो रहा है तो इसका शर्त बस ये है कि जो इसका, जो है जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होगा तो इसके क्या होना चाहिए, बेस में होना चाहिए। तो वही कॉन्सेप्ट किस में अप्लाई है कि लीनिंग टावर ऑफ पीसा। तो आप पढ़िए कि it is tapered form at the top, तो ये कोई रीजन नहीं है। It covers the large base area, ये भी रीजन नहीं है। लार्ज बेस, बेस एरिया होने के बावजूद भी अगर उसके अगर बेस एरिया में अगर क्या होगा, उसका अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी नहीं आएगा तो वो गिर जाएगा। Its, its, its centre of gravity remains at the lowest position, ये भी ऑप्शन नहीं है best option. The, the vertical line through the centre of gravity of the tower falls within the base, ये बेस्ट ऑप्शन है डी, तो डी के साथ आप जाएंगे। Then seven number question है कि if the distance between the earth and sun were twice, मतलब अर्थ एंड सन के डिस्टेंस को मान लेते हैं ये अर्थ है अपना और ये सन है, इनके बीच का डिस्टेंस क्या कर दिया, अब दो गुना हो गया आर, ठीक है। Now the gravitational force exerted on the earth by the sun कितना हो जाएगा, तो ये क्या, क्या होगा जी, उसका फॉर्मूला क्या था, F equal to G M M by R square, लेकिन आर इसको क्या होगा दुगना हो गया, तो नीचे में क्या हो गया दुगना हो गया, तो ये नीचे में चार हो जाएगा, मतलब वन फोर्थ हो जाएगा फोर्स का। तो कहाँ पे आप पहला ऑप्शन करा ट्वाइस एट, ये गलत, फोर टाइम्स एट लार्ज नहीं होगा, एंड ये क्या हो जाएगा वन फोर्थ हो जाएगा, ये C option. Now eight number question कह रहा है कि if an object is falling above its weight remains, मतलब ऊपर से एक ऑब्जेक्ट को गिराया जाता है तो इसका वेट में क्या होगा, चेंजेस आएगा या फिर नहीं आएगा। तो इसका क्या होगा, वेट, वेट के बारे में कह रहा है, तो वेट में कोई चेंजेस नहीं आएगा जब तक जी की वैल्यू अगर चेंज नहीं होगा तो वेट में, क्योंकि मास तो कांस्टेंट है, तो इसका वैल्यू क्या सेम रहेगा। And nine number question, if pieces, nine number question, if pieces of equal size of wood, wax and iron falling from a same height, which one, which one will reach to the surface of the earth first? मतलब पहले अर्थ के सरफेस पे कौन आगे गिरेगा, वुड, वैक्स एंड आयरन से इक्वल साइज का है। तो क्या है कि जब कोई यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया है तो आप आइडियल कंडीशन क्या करेंगे, कंसिडर करेंगे, क्योंकि एयर रेसिस्टेंस कंसिडर नहीं करेंगे। तो इसमें आइडियल कंडीशन में क्या होगा, सब एक साथ आएगा तो डी के साथ जाएंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर कि the two ball of iron and wood of same weight drop from the same height in air, air से सेम हाइट से गिराया गया, हाइट से एयर एंड वुड के बॉल को, तो कौन से पहले पहुंचेगा, तो वुडन वाला जो बॉल होगा वो बाद में पहुंचेगा और जो है, आयरन वाला बॉल पहले पहुंच जाएगा। तो इसका ऑप्शन कौन होगा, the wooden ball falls later, C. And eleven number question, Two balls A and B are of 10 kg and 1 kg respectively. They are dropped simultaneously from height of 20, 20 meter. Which one fall which on which of the following is correct? मतलब यहाँ पे मेंशन नहीं किया एरिया किसी के बारे में, तो आप आइडियल कंडीशन का मतलब कंसिडर करेंगे और दोनों को साथ में गिराएंगे, तो यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा, both A and B will reach the ground at the same time. And twelve number question कि the weight of human being on the moon is one six compare to earth. ठीक है ये बात, क्योंकि जी की वैल्यू वहाँ क्या होता है वन सिक्स से घट जाता है। The moon does not have gravity like earth. Earth जैसा क्या मून में ग्रेविटी नहीं है, वहाँ पे ग्रेविटी है लेकिन क्या है कम है थोड़ा। तो यह क्या कह रहा है कि जो रीजन जो हो गया इसका फॉल्स हो गया और पहला वाला जो है असर्शन सही है, तो मतलब सी ऑप्शन इसका हो जाएगा। एंड थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the weight of anybody is, weight का क्या होता है, वेट कभी भी आ, क्या होगा जी की वैल्यू पे डिपेंड करेगा वेट। जी अगर चेंज नहीं हो रहा तो वेट चेंज नहीं होगा, मास कांस्टेंट ही है। तो इसको क्या करें, same at every place on the earth गलत है, क्योंकि जो है अर्थ हमारा पोल पे इक्वेटर पे जो है जी की वैल्यू सबसे कम है एंड मैक्सिमम कहाँ पे था, पोल पे था, मैक्सिमम एट पोल, तो ठीक है पोल पे maximum, more at equator, more नहीं कम होगा, more on mountain that than the place plain, plain में ज़्यादा होगा क्योंकि कि प्लेन में जी की वैल्यू ज़्यादा होता है और माउंटेन में वो जब हाइट पे चढ़ते हैं तो जी की वैल्यू घट जाती है और डेप्थ में जाते हैं तो जी की वैल्यू बढ़ जाती है। तो fourteen number question, the weight of human body is maximum at pole, गलत है क्योंकि वहाँ पे जी की वैल्यू घट रही है, and same at every place ये भी गलत है, maximum at equator more on the ये भी गलत है, और सी नंबर सही है, सही है। उसमें क्या कह रहा है कि क्वेश्चन एक बार सही से देख लिया जाए, ये क्वेश्चन है the weight of human body is, तो वेट क्या हो जाएगा मैक्सिमम, सॉरी ये वेट कहाँ पे हो जाएगा मैक्सिमम कहाँ पे होगा, पोल, पोल पे क्या होती है जी की वैल्यू ज़्यादा होती है और जो है इक्वेटर पे जी की वैल्यू क्या होती है सबसे कम होती है इक्वेटर पे। ये है अर्थ, यहाँ पे इक्वेटर पे क्या होता है जी मिनिमम होता है और यहाँ पे जी पोल पे मैक्सिमम होता है। तो मैक्सिमम क्या होगा, जहाँ पे जी की वैल्यू मैक्सिमम वहीं पे क्या होगा वेट ज़्यादा होगा। And fifteen number question, the variation of the variation of displacement d with the time t in case of a particle falling freely under gravity from the rest is correctly shown. मतलब ये क्या हो गया कि रेस्ट मतलब यहाँ से कोई बिल्डिंग से ऑब्जेक्ट को गिराया गया, ठीक है, तो ये गिरेगा कैसे, यहाँ पे u की वैल्यू जीरो है एंड ये d दे दिया, तो s equal to U T plus यहाँ पे टी स्क्वायर होता था, तो d equal to half G T square हो जाएगा। तो मतलब एक क्या पैराबोला का वाला कर्व लग रहा है, ठीक, तो ये पैराबोला कर्व ये दिख रहा है या फिर ये दिख रहा है, तो ये तो कभी जीरो हो नहीं होगा, टाइम कब जीरो हो रहा है, नहीं हो रहा टाइम, और तो ए ऑप्शन हो जाएगा इसका। तो आप ये देख लेंगे। एंड सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि a smooth incline inclined at angle theta with the horizontal as shown in fig, given figure, a body starts starts from rest and slide down on the inclined surface. The time taken by the body to reach the bottom. यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है और इसको टाइम कितना लगेगा पहुँचने में, तो हाइट तो एच ही हाइट आ रहा है, लेकिन ये यहाँ कितना कवर कर रहा है, एल लेंथ है, तो एल बराबर क्या होगा, हो जाएगा हाफ जी टी स्क्वायर। लेकिन यही टाइम निकालना है, लेकिन एच को एच के टर्म में निकालना है एल को, तो जब थीटा दिया हुआ है तो साइन थीटा वहाँ से लिख लेंगे। साइन थीटा कितना आ जाएगा, साइन थीटा कितना आ जाएगा, एच बाई एल, तो यहाँ से एल निकल जाएगा आपको, और आप सॉल्व करेंगे जब इसको तो ये सी ऑप्शन आ जाएगा। ऑप्शन क्या, सी। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अब a ball is drop from the top of height building building with a constant acceleration, ये 9.8 metre per second per second square, what will will be its velocity after three second, मतलब तीन सेकेंड बाद इसका वेलोसिटी क्या हो जाएगा, तो क्या होगा, v बराबर u प्लस जी टी, तो जी टी हो जाएगा सीधा, तो मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को, तो कितना हो जाएगा, दस तीस के आसपास जो दिखेगा वो हो जाएगा C. Then next question eighteen number question, if the radius of earth were to shrink by one percent its mass remaining the same, mass same है, अर्थ का रेडियस जो है एक परसेंट से घटा दिया, the value of g on the earth surface कितना हो जाएगा। देखो पहले रेडियस कितना है आर, अब ये वन परसेंट घटा दिया मतलब zero point nine nine R हो गया, तो G M by R square होता था जी की वैल्यू स्मॉल जी, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये G M by zero point nine nine R का स्क्वायर। अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा ऊपर में वन पॉइंट जीरो टू, मतलब दो परसेंट से घट जाएगा ये, तो ये कितना से घटेगा, दो परसेंट से, तो ये डिक्रीज बाई सॉरी तो वो जीरो पॉइंट जब पहले वन था, पहले वन था, ठीक है, अब ये क्या हो गया वन पॉइंट जीरो टू हो गया, तो बढ़ गया ना, तो एक दो परसेंट से बढ़ गया, उसकी जो ग्रेविटी की वैल्यू है दो परसेंट से बढ़ गया। रेडियस, रेडियस घटाने से ग्रेविटी की वैल्यू बढ़ेगा और रेडियस बढ़ाने से ग्रेविटी की वैल्यू घटेगा। यहाँ से भी आप कॉमन सेंस लगा सकते हो। नाइनटीन नंबर क्या कह रहा है, the acceleration due to gravity of destructive earthquake, मतलब अर्थक्वेक को डिस्ट्रक्टिव होने के लिए कितना ग्रेविटी की value nine point eight metre per second square से ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये क्या है, सब सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तो ये वाला लग रहा है nine point eight metre per second में भी आप देख सकते हो इसको, डी को, तो डी ऑप्शन है इसका।
And 20 number, the mass of body on earth is 100 K G, due to gravity दिया हुआ है 10 metre per second square. If acceleration due to gravity on the moon is G by six कर दिया, then the mass of the body. देखो दोस्तों ये I S में पूछा गया क्वेश्चन है, लेकिन आपको दे दिया है डाटा वगैरह पर कंफ्यूज करने के लिए। तो मास क्या होता है कि हमेशा कांस्टेंट होता है, कहीं भी आप चले जाओ इस दुनिया से उस दुनिया, तो मास की वैल्यू क्या रहेगी, हमेशा सेम रहेगी। तो मास की वैल्यू चेंज नहीं होगा, वेट चेंज होगा। वेट इसलिए चेंज होता है क्योंकि ग्रेविटी की वैल्यू चेंज होती है। देखो यहाँ कह रहा है वेटलेसनेस is, weightlessness वहाँ पे होता है या फिर जहाँ पे ग्रेविटी जीरो हो या फिर ग्रेविटी हो ही ना, तो इसका जो ऑप्शन होगा A. 21 and 22, 22, the earth travel in its orbit at the speed of approx 4400 kilometre per hour, why do we not feel this speed, high speed. तो सबसे पहले आप ऑब्जर्व करेंगे इस स्पीड को क्यों फील नहीं कर पा रहे कि जब इतना स्पीड से अर्थ मूव कर रहा है। तो अर्थ क्या है, एक बहुत बड़ा क्या है, लैंड मास है। आप मान लो कि बहुत बड़े क्या हो, बस में बैठे हो, ठीक है, तो आप बस के ही चीज़ों को देख पा रहे हो, है ना। तो उसी तरीके हम अर्थ में है लेकिन अर्थ की ही चीज़ों को देख पा रहे हैं, तो वो भी सारी चीज़ें क्या है, मूव कर रहा है। तो यहाँ पे क्या है, रिलेटिव जो कॉन्सेप्ट, रिलेटिव जो वेलोसिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो चीज़ हो रहा है। तो आप जो चीज़ को देख रहे हो वो भी मूव ही कर रहा है, तो आपको रेस्ट में लग रहा है। आप बस में हो, बस की चीज़ें भी आपको क्या लग रही है देखने, जहाँ भी देखते हो तो रेस्ट में लगती है, ठीक है। जब तक आप बाहर की, बस से बाहर की चीज़ों को ना देखो तब तक नहीं पता चला, चलेगा कि आप मूव कर रहे हो। तो उसी तरीके से जो है हम अर्थ के बाहर की चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं। अगर अर्थ के बाहर की चीज़ों को हम देखें कि सन, स्टार, बाकी चीज़ों को, तो पता चलता है कि वो चीज़ें मूव कर रहा है, लेकिन एक्चुअल में क्या है, अर्थ मूव कर रहा है। तो आप ऑप्शन पर हो गए तो क्या हो जाएगा, A number, because we are too small, ये स्मॉल वाला कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। B, our relative speed with respect to the earth along with the orbit is zero, यही है रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट है। सी कह रहा है the solar system as a whole also moving, वो तो मूव कर रहा है लेकिन ये रीज़न नहीं है जिससे हमें पता नहीं चलता है। The gravity of the earth constantly pulls us toward the centre, ये भी सही है, लेकिन यहाँ पे जो, जो, जो रीज़न पूछा वो रीज़न नहीं है ये। तो हमारा आंसर क्या है, बी ऑप्शन हो जाएगा। Then 23 number question, if the gravitational force of the earth suddenly disappear, मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स को क्या कर दिया, डिसअपियर कर दिया, which of the following will be, uh, correct sequence हो जाएगा उसका, कॉन्सिक्वेंस हो जाएगा। The weight of an object will become zero. देखो ग्रेविटेशनल फोर्स पे जी की वैल्यू पे ही क्या है, वेट डिपेंड करता है, अगर वो खत्म हो जाएगा तो वेट भी जीरो हो जाएगा, ठीक है, वो सही लग रहा है। बी पढ़ेंगे, the mass of the object will become zero, mass तो कभी जीरो नहीं होता है, बोथ मास ये भी जीरो नहीं होगा, तो ए ऑप्शन हो जाएगा।
Twenty four number question, an artificial satellite orbiting around the earth does not does not fall down. मतलब आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, ऑर्बिट कर रहा है अर्थ के अराउंड में, तो वो गिर नहीं रहा है, वही चीज़ को पूछा डज, तो इसका ऑप्शन दिया है कि A does does not exist at such distance, ये रीजन नहीं है इसका, is neutralize by the attraction of the moon, ये भी नहीं, ऐसा कोई नहीं है, रिएक्शन थोड़ा ना हो रहा है जो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। Provide the necessary speed steady to its steady motion, ये थोड़ा आपको लग रहा होगा लेकिन डीप ही पढ़ते हैं। Provide the necessary acceleration for its motion, ये दिया जाता है कि नेसेसरी क्या दिया जाता है एक्सेलरेशन, जिसके कारण से क्या वो उसके जो है अकॉर्डिंग मूव करता है। जो हम जो इतने फ्यूल्स में खर्चा करते हैं बाकी चीज़ों में, तो इन सब चीज़ों के लिए खर्चा करते हैं ताकि वो अब जो जिस ऑर्बिट में भेजा जाता है वो उसी में मूव करता रहे। Twenty five number question, satellite is kept moving moving in its orbit around the earth, क्यों मूव करता है वो है किस चीज़ के कारण, जो है ये मान लेते हैं कि सैटेलाइट है, ये अर्थ है, इसके अराउंड क्या सैटेलाइट मूविंग कर रहा है, तो ये है इसमें क्या दिया जाता है, ये मूविंग करता है किसके कारण, ये जो M V square by R, ये जो फोर्स है इसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो सेंट्रीपिटल फोर्स के द्वारा मूव करता है। Then जो ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि geosynchronous satellite continuously active on its orbit due to centripetal force which is obtained by, तो किस चीज़ के द्वारा ये ऑब्टेन करता है, the rocket engine that propelled the satellite, B the gravitational force on the satellite by the earth, the gravitational force on the satellite by the earth, ये सही है। एंड द सी कह रहा है the gravitational force on the satellite by the sun, गलत है। The gravitational force on the earth by satellite, ये भी गलत है। तो दोस्तों आपको ये जो जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट जो देखने को लिए मिल रहा होगा, तो ये आप सोच रहे होंगे कि ये क्या प्रजाति है, तो उसको एक बार देख लेते हैं कि जियोसिंक्रोनस किसको बोलते हैं। दो तरीके के सैटेलाइट होते हैं, जो है ये हमारा अर्थ है, अर्थ के अगर जो प्लेन में होगा, ये अर्थ का क्या है, ये अर्थ का प्लेन है, इस प्लेन में अगर जो भी क्या होगा हमारा सैटेलाइट होगा उसको जियो स्टेशनरी सैटेलाइट बोलते हैं, बोलेंगे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, ठीक है। अब इससे थोड़ा सा भी इसी को अगर ऐसे टिल्ट कर दोगे आप थोड़ा सा भी, इसका थीटा क्या है जियो स्टेशनरी का थीटा जीरो है प्लेन से, कोई एंगल नहीं है। और जो बाकी जो है अगर थोड़ा सा भी एंगल एक डिग्री दो डिग्री पचास साठ जितना भी डिग्री अगर एंगल बढ़ा दोगे तो उसको बोलेंगे जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट। तो ये चीज़ें क्लियर हो गया होगा जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट किसको बोलते हैं, कि जो है जो सैटेलाइट जो भेजा गया लेकिन वो क्या है अर्थ के प्लेन में नहीं है, उसको बोलेंगे जियो जियो सिंक्रोनस। जो अर्थ के प्लेन में होगा वो बोलेंगे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। और एक होता है, यहाँ पे भी वही चीज़ है कि हाँ, एक पोलर सैटेलाइट होता है और सन, सन सिंक्रोनस सैटेलाइट होता है। ये देख पा रहे होंगे आपकी ये क्या है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है। और जो पोलर से जो गुजर रहा है पोल से, उसको बोल देंगे पोलर ऑर्बिट या फिर पोलर सैटेलाइट या फिर सन सिंक्रोनस सैटेलाइट। कहाँ पे थे हम लोग? हाँ, 26 नंबर हो गया। 27 number, the known force of forces of nature can be divided into four classes: gravity, electromagnetism, weak nuclear force and strong nuclear force. With reference to them which of the following statement is not correct? मतलब कौन सा सही नहीं है उसको कलेक्ट करना है। Gravity, gravity is the strongest of force, नहीं, ग्रेविटी सबसे कमज़ोर फोर्स होती है। Electromagnetism acts only on particles with electric charge, हाँ सही है। C number, weak nuclear force causes radioactivity, सही है। वीक न्यूक्लियर फोर्स होगा तो क्या होगा, न्यूट्रॉन अच्छे से कॉम्पैक्टली बंधे नहीं है तो उसलिए क्या होगा, वहाँ पे रेडियो एक्टिविटी वाला घटना होगा। एंड जो डी है, strong nuclear force holds protons and neutrons inside the nucleus atom, ठीक है। सी और डी दूसरे का अपोजिट है लेकिन दोनों ही सही है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, 27 का ए हो जाएगा। एंड 28 कह रहा है if a person, if a person sitting in a lift then when will he feel that his weight will gets increase, मतलब कब उसका वेट बढ़ेगा। जब इंसान जब कोई एलिवेटर में या फिर कहीं पे सिटिंग होता है और वो ऊपर जा रहा होता है ना, तो जिस एक्सेलरेशन से वो जा रहा होता है तो उतना एक्सेलरेशन उसका उसकी जो है वेट में बढ़ जाता है। तो अगर वो ऊपर जा रहा है ए एक्सेलरेशन से लिफ्ट और उसमें बैठा हुआ है, उसका मास जी प्लस ए, ये इतना वेट बढ़ जाएगा। अगर नीचे आ रहा होता तो ये घट जाता। तो ये है। तो, तो 28 नंबर में when the elevator goes upward extensively, तो ये अपवर्ड जाएगा तो अपवर्ड पे क्या होगा, एक्सेलरेशन उसके मास में मतलब जो वेट में है ऐड हो जाएगा, M into G plus A वाला सीन हो जाएगा। एंड व्हेन एलिवेटर डाउन ये नहीं होगा, going upward with constantly velocity नहीं, ये भी नहीं, A option. And 29 the time period of pendulum क्या होता है, किस पे डिपेंड करेगा, लेंथ पे एंड जो ग्रेविटी का जो है वो उस पर डिपेंड करेगा। देन इस पे क्या बोला है कि depends on the mass, depends on length, mass पे डिपेंड नहीं करता है, लेंथ पे डिपेंड करता है, B. And depends on time ये भी नहीं, टेम्परेचर पे भी नहीं डिपेंड करता है। 30 number, why does pendulum clock usually, usually slow या फिर lose down, lose, lose time in summer, मतलब जो समर में क्या होता है, जो गर्मी में क्या होता है कि लेंथ इतनी ही है, जो गर्मी इतनी होती है तो इसकी लेंथ एलोंगेटेड हो जाती है। तो जो है टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, two pi L by G होता है। तो एल लेंथ बढ़ जाएगी तो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, घड़ी स्लो हो जाएगा।
तो due to long longer days summer, ये गलत है। तो बी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, ड्यू टू फ्रिक्शन, ये भी गलत है। The length of the pendulum increases, ये सही है। एंड आगे करा increasing the time period of with oscillation, ये सही है। Thirty number, thirty one question है अब कि a girl is swinging on a swing in sitting position, when the girl stands up the period of the swing क्या हो जाएगा। मतलब झूला में कोई लड़की झूल रही है, ठीक है, अब जब वो उससे उठेगी तो उसका वेट क्या हो जाएगा, वो, वो क्या होगा, झूला का झूला जो रस्सी है जब बैठी हुई तो, तो वो टाइट है पूरा, अब जो उठ गई तो वो क्या ढीला हो जाएगा, तो उसका क्या हो जाएगा, शॉर्टर हो जाएगा, वो टाइम पीरियड का कम हो जाएगा। देन थर्टी टू नंबर एक बार डिस्कस कर चुका, फिर से देख लेंगे ये पूरा question. Simple pendulum set in an into oscillation, oscillation में जो है सिंपल पेंडुलम ऐसे छोड़ा गया है, ये ऑसिलेट हो रहा है ऐसा, तो कौन सी ऑप्शन इसका जो है बेस्ट है। The acceleration is zero when the bob passes through the mean position, कह रहा है कि मीन पोजीशन में जो के, के थ्रू पास करेगा तो उसका एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सही बात है कि एक्सेलरेशन क्या मीन पोजीशन में जीरो होता है, तो पहला सही लग रहा है। In each cycle of the bob attains given velocity twice, ये उसने कंडीशन मान लिया है तो ठीक है। अब third question, both acceleration and velocity of the bob zero when the reaches to the extreme position, मतलब कहीं भी एक साथ दोनों चीज़ें जीरो नहीं होता था, आप देख चुके थे, तो ये ऑप्शन गलत होगा। तीन अगर गलत हो गया तो तीन वाले को छाटो, एंड जो है एक सही है और दूसरा भी सही है, तो चौथा पढ़ो। The amplitude of oscillation of the simple pendulum decreases with time, सही बात है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। And thirty two thirty three number, a pendulum clock can run faster, कब फास्टर हो जाएगा, जब उसकी लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ बढ़ जाएगी समर में, तो वो क्या हो जाएगा, घड़ी स्लो हो जाएगा क्योंकि टाइम पीरियड बढ़ जाएगा। और लेंथ घट जाएगा कब, विंटर में, तो क्या हो जाएगा, विंटर में टाइम पीरियड घट जाएगी, तो मतलब जब घड़ी स्लो होने फास्ट होने लगेगा, तो क्या विंटर में घड़ी फास्ट चले चलने लगेगा क्योंकि लेंथ कम हो जाएगी। And thirty fourth, earth escape velocity, ये अब ये बताया था eleven point two kilometre per second. Thirty five, what will happen if an object thrown into a space with eight kilometre per second. फेंक दो, क्या हो जाएगा, स्पेस में आपने फेंका इतने एट किलोमीटर पर सेकेंड से, क्योंकि इलेवन पॉइंट टू क्या है किलोमीटर पर सेकंड, ये क्या है एस्केप वेलोसिटी, इससे ज़्यादा करोगे तभी वो वापस लौट के नहीं आएगा, नहीं तो एट से कम है ये, तो क्या करेगा वापस लौट के आएगा ऑब्जेक्ट, तो बी ऑप्शन हो जाएगा it will return to earth.
एंड जो thirty six, there is no atmosphere on the moon because, moon because it is near the earth, it receive light from the sun, ये दोनों ऑप्शन तो नहीं है। एंड जो सी को सी है, it revolves around अर्थ, ये भी नहीं है। एंड डी कह रहा है the escape velocity of the molecules on it is less than the root mean square velocity here. तो ये जो है वेलोसिटी किसका मॉलिक्यूल से पे डिपेंड करेगा कि मॉलिक्यूल्स का अगर एनवायरनमेंट सही रहेगा तो मॉलिक्यूल्स वहाँ पे रहेगा या तो नहीं रह पाएगा, तो ये उस पर डिपेंड करता है। एंड जो है thirty seven number, given below और टू स्टेटमेंट असर्शन दिया है और रीजन दिया है। तो कह रहा है कि lightning a candle in space does not produce flame, मतलब लाइटनिंग कैंडल का होगा तो वहाँ पे फ्लेम नहीं बनेगा। तो क्या है कि लाइटनिंग ऑफ कैंडल का होने का होने मतलब ग्रेविटी रिक्वायरमेंट होता है कैंडल को जलाने के लिए, ठीक है। दूसरा रीजन कह रहा है a flame exist to pull gravity, क्या कर रहा है, रीजन सही लग रहा है, स्टेटमेंट भी सही लग रहा है। तो इसका ऑप्शन क्या है कि दोनों एक्सप्लेन भी कर रहा है ये। और ये क्या है कि इसको जो नासा है एक्सपेरिमेंट करके ये बताया कि जो है कि लाइटनिंग के लिए जो है ग्रेविटेशन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके कारण वो हो पाएगा। Thirty eight question, the state of weightlessness the size of candle flame will be. Weightlessness का मतलब है कि जीरो ग्रेविटी या फिर बहुत कम, तो इसका जो है तो स्फेरिकल साइज होता है, ये चीज़ याद रखेंगे। तो ये सारे क्वेश्चंस हो गए थर्टी एट नंबर तक जो जितने अवेलेबल थे क्वेश्चंस, एंड उसको डिस्कस कर दिया है, आप देख लेंगे। एंड uh, जो है अगर आपको अच्छा लग रहा हो अगर सीरीज तो आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे एंड अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना यार। And it will motivate me to do work and as harder as, and thank you for watching.